prahar times की न्यूज़ देखने के लिए फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।
Bhiwandi police ने रूबी भाभी सहित 7 लोगों को 235 औरतों से धोखाधड़ी के मामले में गिरफ्तार किया है और इनके पास से भारी मात्रा में सोने के जेवर भी बरामद किए गए हैं। दरअसल कुछ दिन पहले ही Bhiwandi में औरतों से पैसा डबल करने और 10 ग्राम सोने पर 1500 रुपये इंटरेस्ट देने के नाम पर ठगी कर रूबी भाभी और उसके गैंग के सदस्य रफू चक्कर हो गए थे, जिसके बाद ठगी की शिकार हुई औरतें Bhiwandi के शांति नगर पुलिस स्टेशन में इसकी शिकायत की थी। डीसीपी योगेश चौहान ने मामले को देखते हुए गंभीरता से इसकी जांच की और रूबी भाभी सहित 7 आरोपियों को इस मामले में गिरफ्तार किया गया है। इनके पास से 2400 ग्राम सोना, जिसकी कीमत 73 लाख रुपए बताई जा रही है, बरामद की गई है। पैसा डबल करने के चक्कर में अक्सर लोग इसका शिकार बन जाते हैं, मगर वहीं Bhiwandi में जालसाजी करने वाला ये गिरोह अब सलाखों के पीछे पहुंच गया है। प्रेस कॉन्फ्रेंस करके डीसीपी योगेश चौहान ने आरोपियों के बारे में क्या जानकारी दी है, कैसे ये लोग शिकार बनाते थे और इनके पास से बरामद हुई चीज़ों के बारे में पूरी जानकारी डीसीपी योगेश चौहान ने दी है।
हमारे पास 29 मार्च 2021 को शांतिनगर पुलिस स्टेशन में जो फिरियादी है शबनम बानो मोहम्मद कल्लन शेख, जो आमपाड़ा में रहती है, उसने फिरियाद दी कि नामे रूबी मुस्तकिन अंसारी जो है वो भी आमपाड़ा में रहती है। उसने उससे जो है 90,000 रुपये के जो 6 तोला सोना है उसने लिया था और 6 महीने के बाद वापस करूँगी ऐसा कहा था। उसके बदले में उसने एक तोले के इसे 1500 रुपये, एक तोला लिया है तो 1500 रुपये और 1 लाख लेंगे तो उसके ऊपर 10,000, इस तरीके का स्कीम जो है उन्होंने पूरे शांतिनगर एरिया में और पूरे Bhiwandi शहर में चलाया था। तो इस तरीके से जो मामला सामने आया उसके तहत 190/2021 के तहत 420, 406 चीटिंग और 34 के तहत और MPID के तहत हमने जो है ये मामला दर्ज किया है। और उसमें जो आरोपी है महिला मुस्तकिन अंसारी, उसके साथ और 7 लोगों को गिरफ्तार किया है। तो इसमें जो है लगभग 265 लोगों जो है उनका स्टेटमेंट लेने के बाद पता चला कि उन सभी से उसने सोने के ज़रिए या फिर सोना लेके पैसा देना, इस टाइप से उन्होंने सबका जो है वो ये किया है, फंसा है सबको। और उसके तहत वो जो पूरा सोना था वो सोना जो है वो मणिपुरम गोल्ड लोन Bhiwandi, उसमें से 1525.5 ग्राम सोना जो है वहाँ से हमने बरामद किया है। मुथूट फाइनेंस माजीवाड़ा थाना से हमने 98.4 ग्राम का जो है वो सोना जो हमने बरामद किया है। उसके बाद है जो आरोपी जो सोनार है उससे भी हमने 493 ग्राम 493 ग्राम का जो सोना वो बरामद किया है। और बाकी के जो इसमें आरोपी है उनसे भी हमने 289.8 ग्राम का सोना जब्त किया है, जमा किया है। और वो टोटल जो जाता है वो 2000 मतलब 2406.7 ग्राम का पूरा सोना जो है पुलिस ने, शांतिनगर पुलिस ने बरामद किया है। इसमें लगभग जो इसकी अमाउंट आती है वो 73,54,320 रुपये कीमत की जो है पूरा ये जो सोना रिकवर हुआ है। तो इसमें जो है कि 7 आरोपी जो है, इसके अलावा जो लेडी है इसके अलावा 7 आरोपी है। रेशमा शमीम अंसारी वो जो है वो भी वेतालपाड़ा Bhiwandi में रहती है। और दूसरा है, तीसरा आरोपी आलिया सगीर सैयद, वो भी आमपाड़ा Bhiwandi में रहते हैं। सगीर अब्दुल रऊफ़ सैयद, वो भी जो है आमपाड़ा में ही रहते हैं। मुस्तकिन अब्दुल रऊफ़ अंसारी, ये भी जो है नबी मस्जिद के पास रहते हैं। इरफान शहादत अंसारी नदी नाका के पास Bhiwandi में रहने वाले हैं। शमीम रहमतुल्लाह अंसारी, ये भी जो है ये फातमा मेडिकल वेतालपाड़ा उसके पास रहने वाले है। विक्रांत जयंतीलाल जैन उर्फ विकी जैन जो है कासार अली जलगांव मार्केटेश्वर मंदिर Bhiwandi, ये सब इसमें ये रहने वाले। तो इनकी पूरी चैन थी। ये जो मेन आरोपी है रूबी मुस्तकिन अंसारी, इन सब के मदद के ज़रिए ये पूरा मामला चलाती थी। इसकी टोपी उसके सर, उसकी टोपी इसके सर, इस तरीके से ये पूरा रैकेट था।
सर, ये किस तरह से मतलब क्या करते थे वो लोगों, कस्टमर को किस तरह फंसाते थे?
मैंने वही बताया ना आपको, अगर उनसे पैसा लेना, उनसे सोना लेना है, सोने के बदले में उनसे 1 तोला सोना लिया तो हर महीने 1500 रुपये देना है। अगर ज़्यादा सोना देती है, अगर 5 तोला देती है तो फिर 10,000 20,000 इस टाइप से महीने का था उसका। तो इसमें बहुत से लोग जो है वो आकर्षित हुए और उसके बाद उसको लगा कि यार अपने पास बहुत है, आ रहे पैसा, तो ये सब पैसा ये अलग अलग बैंकों में और इसमें रखती थी। और जब ऐसा पता चला कि बाकी के लोगों को कि भाई अभी इसमें पैसा नहीं मिल रहा है, वो बाकी के लोगों को टाल रही थी, कल दूंगी परसों दूंगी, और जो लोग ज़्यादा जोर ज़बरदस्ती करते थे उनको ज़्यादा इस पर वो पैसा देती थी। और इसमें हमने पूरा हमारी जो टीम है शांतिनगर की टीम जो जिसमें सीनियर PI Raut साहब है, उसके बाद है कबाड़ी साहब है, नितिन पाटिल साहब है, जो API Phadtare madam है, बाकी के सभी जो है सूर्यवंशी है, आयोजक है, उन्होंने और सभी लोगों ने बहुत ही मेहनत की है और ये सभी आरोपियों को पकड़ा है। इसमें हमारे सबसे इम्पोर्टेंट हमारे CP साहब है, इनका मार्गदर्शन हुआ है फंसालकर साहब का। उसके बाद है हमारे जॉइंट CP साहब सुरेश मेखला साहब, उसके बाद हमारे एडिशनल CP Kumbhare साहब, प्रशांत ढोले जी जो है हमारे ACP है। और यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि इनमें काम करने वाले PSI Nilesh Jadhav, PSI Ravindra Patil और ASI Shelke, LPC Raut Male, LPC Padekar, NPC Raut, NPC Tople, NPC Sapkal, PC Dagale, उसके बाद है NPC Jadhav, PC Patil, PC Ingale, PC Shrikant Patil, police constable Chaudhary, LPC Kole, LPC Thakare और LPC Jadhav. ये पूरी शांतिनगर की टीम जो है उन्होंने कड़ी मेहनत की। मेरा ध्यान भी हर रोज़ 2-4 दिन के बाद आके मैं सभी इनको मार्गदर्शन करता था, सूचनाएं देता था। वो हिसाब से पूरी जी जान लगा के हमारी पूरी शांतिनगर की टीम ने उसमें मेहनत ली है और ये बड़ा जो आगे बढ़ने वाला मामला था इसको सही तरीके से सही जगह पे वो रोका गया है। और ये बाकी के जो लोग हैं लगभग 265 लोग हैं, अभी इसमें ज़्यादा भी हो सकते हैं, तो उनको सभी लोगों को ये जो पूरा सोना है कोर्ट के जरिए इनको वापस किया जाएगा। और जो है जो आरोपी है पूरे इसके, तो वो जो आरोपी अभी सभी जेल में है। लगभग मेरे ख्याल से उसको 18 या 20 दिन में ये पूरा जैसा पूरा शुरुआत पहले दिन से हुई, पहले दिन से हमने एक टीम बनाई, उसके बाद धीरे धीरे लोगों का आना और धीरे 7, 8, 10 दिन के बाद पता चला कि इसमें और भी लोग शामिल है, सबको फिर हमने बुलाया और पूरा महीना भर ये मामला चला है। और ये हमें बहुत बड़ी कामयाबी जो है, मैंने कहा कि 2406 ग्राम जो सोना है, इतना मेरे ख्याल से बहुत अभी तक के Bhiwandi के इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ है कि इतने बड़े पैमाने पे जो सोना है वो एक ये आरोपियों के इससे माध्यम से जमा किया गया है।